हेलो गईस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस कि सैमसंग A51 फोन में आप लोग स्क्रिन शॉट को कैसे ले सकते हो अगर आपके पास एक सैमसंग A51 फोन है और इस फोन में जो है आप लो वीडियो में ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए, तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, स्क्रीन शोट ले बटन दोनों को एक साथ में एक बर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर screenshot जो हो आ जाएगा तो यहाँ पर से आप लोग सिर्फ इसी तरीके को यूज़ करके screenshot को ले सकते हो यहाँ पर और कुछ भी features नहीं दिये गए ठीक है गई सेमसंग के फोन में आप लोगों को जैसे रियल में मिलता है थ्री फिंगर स्वाइब डाउन करने से screenshot आ जाते है लेकिन सेमसंग के फोन में यह सब नहीं होता है गाईस सेमसंग के फोन में आप लोग पावर बटन और वोलियूम डाउन बटन को एक साथ में क्लिक करके ही screenshot को आप आओगे और screenshot को edit करना है तो यहाँ पर toolbar आ जाएगा screenshot लेते ही उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग rotate वेटर कर सकते हो size वगएरा को यहाँ पर से maintain कर सकते हो और right बटन पर क्लिक करते ही यह save भी हो जाएगा ठीए गैस तो यहाँ पर से आप लोग देख सकते अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक ने एक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई